Hello everyone, welcome back. पिछले वीडियो में हम लोग कोण मापक की सहायता से कोण बनाना सीखे थे। आज हम लोग कंपास की सहायता से कोण बनाना सीखेंगे। अगर आप कोण मापक की सहायता से कोण बनाना नहीं सीखे हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में पिछला लिंक डाल दूंगा, आप वहां से देख लेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप कंपास को अच्छे से टाइट कर लेंगे। फिर बहुत आसान है, एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। लाइन ड्रॉ कर लेने के बाद एक अर्क लेंगे, मतलब चाप लेंगे, लगभग दो ढाई सेंटीमीटर करीब का अंदाज से एक लेना है। एक चाप लेंगे। चाप लेने के बाद इस चाप को हम बड़ा या छोटा नहीं कर सकते। जो भी बड़ा छोटा करना होगा चाप लेने से पहले। जब चाप ले लेंगे और ये अर्क काट देने के बाद हम इसे बड़ा छोटा नहीं कर सकते हैं। फिर इस कटान बिंदु पर से पहला अर्क काटेंगे, ये हमारा 60 डिग्री का कोण बनेगा। कितना डिग्री का? 60 डिग्री का कोण। सीख गए कंपास की सहायता से 60 डिग्री का कोण बनाना। चलिए अब देखते हैं 30 डिग्री का कोण कैसे बनेगा। अगर आपको 60 डिग्री का कोण बनाने आ गया तो 30 डिग्री का कोण भी बनाने आ जाएगा, क्योंकि 60 डिग्री का कोण बनाने के लिए, सॉरी, 30 डिग्री का कोण बनाने के लिए 60 डिग्री का कोण बनाना आना चाहिए। फिर चलिए 60 डिग्री का कोण बनाते हैं। एक चाप लेंगे, पहला चाप 60 डिग्री, इस बिंदु पर से और 60 डिग्री वाले कटान बिंदु पर से एक चाप लेंगे। ये बिल्कुल 60 डिग्री का आधा, इट मीन्स 30 डिग्री का कोण बन गया। चलिए अब जानते हैं 120 डिग्री का कोण कैसे बनता है। अगर आपको 60 डिग्री बनाने आ गया तो 120 डिग्री का कोण भी बनाना आ जाएगा, बहुत आसान। फिर एक रेखा ले लेंगे, एक चाप, चाप की लंबाई कुछ भी हो सकती है, अंदाज से दो ढाई सेंटीमीटर करीब रखेंगे।
ये अर्क काट देने के बाद हम इसके लेंथ को बड़ा या छोटा नहीं कर सकते। पहला चाप 60, फिर इसी पर से रखकर एक और चाप काटेंगे तो 60 का डबल 120 डिग्री का कोण बनेगा। इस सेंटर से इस कटान बिंदु को मिला देंगे, 120 डिग्री का कोण ड्रा हो गया। अब हम सीखेंगे 90 डिग्री का कोण। अगर आपको 120 डिग्री का कोण बनाने आता है तो 90 डिग्री का भी आ जाएगा। फिर अंदाज से दो ढाई सेंटीमीटर का एक चाप ले लेंगे और एक अर्क काटेंगे। काटने के बाद फिर इसे बड़ा छोटा नहीं करेंगे। पहला चाप 60, दूसरा 120, दोनों पर से रखकर काटेंगे तो ये 90 डिग्री का कोण बनेगा। चलिए अब 45 डिग्री का कोण बनाना जानते हैं। अगर आपको 90 डिग्री का कोण बनाने आता है तो 45 डिग्री का कोण भी बड़ी आसानी से बन जाएगा। एक रेखा खंड ले लिए। बिल्कुल सबसे पहले हम 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे। 60, 120 और 60 और 120 दोनों पर से रखकर काट देंगे तो ये 90 डिग्री का एंगल बनेगा। तो हमें 45 डिग्री का बनाने के लिए पहले 90 डिग्री का कोण बनाना पड़ता है। चलिए 90 तो मुझे नहीं बनाना है, इसलिए इसे हम डॉट लाइन से लेते हैं। मुझे ये पॉइंट पता करना था, ये पॉइंट पता चल गया। हाफ करने का रूल है कि चाप की लंबाई मोर देन हाफ होनी चाहिए। तो ये जो यहाँ से यहाँ तक अर्क है इसको थोड़ा बड़ा कर लेते हैं। ये मोर यहाँ, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक इसकी लंबाई जितनी है इसके आधा से ज़्यादा होनी चाहिए, तो आधा से ज़्यादा है। एक चाप यहाँ, दूसरा चाप 90 पर से रख के काट देंगे। ये 90 का आधा बन गया। इट मीन्स 45 डिग्री का एंगल बन गया। ओके।